क्लास 11th physics, कार्य ऊर्जा और शक्ति, work energy and power chapter में अप्रत्यास्थ संघट्ट या inelastic collision के अंतर्गत हम आज एक विमीय पूर्णतः अप्रत्यास्थ संघट्ट one dimensional perfect inelastic collision के बारे में पढ़ेंगे, समझेंगे और साथ ही इसमें ऊर्जा हानि होती है ये पता करेंगे और इसका जो फार्मूला है वो भी निकालेंगे। तो सबसे पहले हमें देखना होगा कि ये अप्रत्यास्थ संघट्ट क्या होता है। हमने पिछले वीडियो में प्रत्यास्थ संघट्ट के बारे में पढ़ा था। अप्रत्यास्थ संघट्ट में यहाँ हमें ध्यान देना होगा कि इसमें केवल संवेग संरक्षित रहता है, गतिज ऊर्जा संरक्षित नहीं रहती है। तो गतिज ऊर्जा का जो लॉस होता है उसकी वैल्यू हम यहाँ निकालेंगे। तो अप्रत्यास्थ संघट्ट में संवेग संरक्षित रहता है, मतलब निकाय का जो संवेग होता है वो संरक्षित रहता है। और सबसे बड़ी बात यह कि संघट्ट के बाद वो वस्तुएँ एक ही वस्तु की तरह एक वेग से गति करने लगती है। जैसे यहाँ देखिए कि संघट्ट के पहले दो वस्तुएँ थी और ये दोनों वस्तुएँ एक ही वस्तु की तरह एक ही वेग से गति करने लग जाती है। और ये स्ट्रेट लाइन में अगर हो तो हम कहेंगे ये एक विमी है। तो ये एक विमी पूर्णतः अप्रत्यास्थ संघट्ट या one dimensional inelastic perfect inelastic collision कहलाता है, जिसमें संवेग निकाय का संरक्षित है परंतु गतिज ऊर्जा संरक्षित नहीं है। और संघट्ट के बाद वस्तुएँ क्या होती है, एक वस्तु की तरह एक वेग से गति करने लगती है। और सरल रेखा में हो तो फिर हम उसको बोलते हैं one dimensional perfect inelastic या पूर्णतः प्रत्यास्थ संघट्ट। तो जैसा कि यहाँ पर डायग्राम में बताया हुआ है, हमारे पास में दो वस्तुएँ हैं। एक देखिए ये वस्तु है जिसका द्रव्यमान m1 है और इसका वेग क्या है, u1 है। और दूसरी वस्तु यहाँ पर है, इसका द्रव्यमान m2 है और ये स्थिर है, मतलब इसका वेग u2 जो है वो ज़ीरो है। तो ये स्थिर है और ये गति करती हुई पीछे से आ रही है, तो इन दोनों के बीच में क्या होगा, संघट्ट होगा। अगर ये अप्रत्यास्थ संघट्ट है जैसा कि हम यहाँ कह रहे हैं, तो फिर ये दोनों वस्तुएँ इस तरीके से एक वस्तु के रूप में बन जाएगी और एक वस्तु की तरह एक ही वेग से गति करने लगेगी। तो फिर ये इनका जो द्रव्यमान है, हम कहेंगे कि यहाँ तो हम कह रहे हैं पहली का द्रव्यमान m1 और वेग u1, दूसरी का द्रव्यमान m2 और वेग u2 zero है, मतलब दूसरी वस्तु स्थिर है। और यहाँ हम कहेंगे कि इनके द्रव्यमान m1 plus m2 है और इनका वेग जो है एक वेग हो गया है, वो है v। तो ऐसे में हम बात कर रहे थे कि संवेग संरक्षण से क्या होगा, रेखिक संवेग संरक्षण से कि संघट्ट के पहले जो निकाय का संवेग होगा वो संघट्ट के बाद निकाय के संवेग के बराबर होगा। तो हम जानते हैं कि संघट्ट के पहले निकाय का संवेग और संघट्ट के बाद निकाय का संवेग, तो ये संवेग संरक्षण से हुआ है।
तो यहाँ संघट्ट के पहले निकाय का संवेग, अब हम जानते हैं कि संवेग क्या होता है। संवेग होता है द्रव्यमान गुणित वेग। तो संघट्ट के पहले द्रव्यमान गुणित वेग और संघट्ट के बाद द्रव्यमान गुणित वेग, ये आपको बराबर करना है। तो देखिए ये दोनों वस्तुएँ मिलकर एक निकाय बना रही है। तो संघट्ट के पहले निकाय का संवेग निकालना है तो द्रव्यमान गुणा वेग M one U one plus द्रव्यमान गुणा वेग तो एम टू गुणित you to करना था, you to के प्लेस पर जीरो हुआ तो एम टू गुणित जीरो होगा तो ये जीरो हो जाएगा। तो फिर संघट्ट के पहले निकाय के संवेग में केवल क्या आएगा, एम वन you one आएगा। देखिए फिर से समझ लीजिए, संघट्ट के पहले निकाय का संवेग M one U one plus M two गुणा you to, लेकिन you to कितना है, जीरो है, तो जीरो में किसी भी संख्या का गुणा करने पर वो संख्या क्या बनती है, जीरो बन जाती है। तो एम टू गुणा जीरो करने गए तो ये जीरो हो गया। तो यहाँ M one U one plus zero हुआ तो कुल मिलाकर क्या बचा, एम वन you one. तो संघट्ट के पहले निकाय का संवेग हो जाएगा हमारा एम वन you one. अब संघट्ट के बाद देखिए तो द्रव्यमान है M one plus M two और वेग है वी, तो ये हो जाएगा M one plus M two into V. तो ये आपका हो गया M one U one is equal to M one plus M two into V. और आप वी की वैल्यू निकाल लीजिए तो वी जो है आपका बन जाएगा M one U one upon M one plus M two. तो इस तरह से ये आपका M one U one is equal to M one plus M two into V हुआ। देखिए M one U one is equal to M one plus M two into V, ये जीरो होने से संवेग की गणना इसकी नहीं हुई है, ठीक है ना। तो ये आपका वी की वैल्यू आ गई M one U one upon M one plus M two. क्या है ये वी? ये वी संघट्ट के बाद जो है एक वेग है जिससे ये दोनों वस्तुएँ एक होकर गति करने लगती है, ये हमने यहाँ निकाल लिया है। अब हम क्या करने जा रहे हैं, ये हमने संवेग संरक्षण से वी की वैल्यू निकाल ली। अब हम क्या करने जा रहे हैं, हम गतिज ऊर्जा को निकालेंगे कि संघट्ट के पहले कितनी थी, संघट्ट के बाद कितनी थी, और फिर वो हम देखेंगे कि उनमें क्या चेंज आया, कितना बदलाव आया। क्योंकि जो गतिज ऊर्जा है उसका तो संरक्षण नहीं हो रहा है, मतलब गतिज ऊर्जाएँ क्या है, संघट्ट के पहले और बाद में अलग-अलग है। तो चलिए देखते हैं। तो ये देखिए संघट्ट के पहले जो अगर अपन निकाय की गतिज ऊर्जा की बात करें तो उसको हम के वन नाम दे देते हैं। तो गतिज ऊर्जा का जो फार्मूला है वो हम सब जानते हैं, वो होता है हाफ एम वी स्क्वायर, मतलब एक बटा दो M V square. M V square मतलब एम मतलब द्रव्यमान और वी मतलब वेग, तो एक बटा दो गुणित द्रव्यमान गुणित वेग का वर्ग, ठीक है ना। तो ये देखिए एक बटे दो one upon two M one U one square हो गया। देखिए half M one U one square हो गया है, ठीक है ना। हाफ एम वी स्क्वायर का फार्मूला लगाइए तो half M one U one square हो जाएगा, और ये तो शून्य है, क्योंकि अगर आप half M two U two square करेंगे तो जीरो का स्क्वायर होगा, जीरो का स्क्वायर जीरो, और फिर उसमें half M two U two square करने गए तो आप वो पूरा ही जीरो हो जाएगा। तो संघट्ट के पहले जो निकाय की गतिज ऊर्जा के वन आई है वो half M one U one square आएगी, क्योंकि ये वाली इसकी गतिज ऊर्जा क्या हो गई शून्य, क्योंकि इसके पास वेग ही नहीं है, तो ये गतिज ऊर्जा जो है आ गई। अब संघट्ट के बाद जब आप गतिज ऊर्जा निकालेंगे तो यहाँ देखिए द्रव्यमान की जगह आपको लिखना पड़ेगा M one plus M two और वेग की जगह लिखना पड़ेगा we square. तो संघट्ट के बाद जो निकाय की गतिज ऊर्जा निकालेंगे जिसको हम के टू बोलते हैं, वो आपकी वैल्यू हो जाएगी half M one plus M two. देखिए एम वन के प्लेस पर M one plus M two और you one square के प्लेस पे we square हो जाएगा। अब जो वी की वैल्यू है वो तो हमारे पास पहले से इक्वेशन नंबर वन में हमने पिछली स्लाइड में देखी है, M one U one upon M one plus M two, तो वो वैल्यू यहाँ पुट कर दीजिए we square के प्लेस पर। तो जब आप we square के प्लेस पर वो वैल्यू पुट करेंगे तो क्या देखेंगे क्या होगा कि ये देखिए half M one plus M two और we square, तो ये वी है M one U one upon M one plus M two, इसका स्क्वायर करने गए तो एम वन का स्क्वायर भी होगा, you one का स्क्वायर भी होगा और M one plus M two का होल स्क्वायर भी हो जाएगा। तो ये we square के प्लेस पर ये वैल्यू रख दी आपने M one square U one square upon M one plus M two का होल स्क्वायर, ये इक्वेशन नंबर वन से आपने पुट की है। अब आप यहाँ देखेंगे कि ये जो M one plus M two है ये इस M one plus M two से कैंसिल हो रहा है, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ स्क्वायर है तो एक वैल्यू इससे कैंसिल हो जाएगी, तो एक M one plus M two से एक M one plus M two cancel हो जाएगा, तो यहाँ नीचे बचेगा हमारा M one plus M two. तो फिर ऐसे में क्या होगा, देखिए ये हो जाएगा संघट्ट के बाद जो निकाय की गतिज ऊर्जा होगी जिसको हम के टू बोल रहे हैं, ये कितनी हो जाएगी। देखिए ये वही है संघट्ट के बाद निकाय की गतिज ऊर्जा we square we का मान रख दिया आपने, चूंकि स्क्वायर था तो स्क्वायर कर दिया। अब संघट्ट के बाद निकाय की गति ऊर्जा कितनी बची, तो हमने कहा ये M one plus M two से इसका स्क्वायर कैंसिल हो गया है और बाकी बचे हुए मान को हम लिख देंगे, तो ये हो जाएगा half M one square U one square upon M one plus M two. देखिए एक M one plus M two से एक M one plus M two cut गया है, तो नीचे जो है एक M one plus M two बचा है। तो ये संघट्ट के बाद निकाय की गतिज ऊर्जा हमारी जिसको हम कह रहे हैं के टू है। अब हमें क्या करना है कि अब हमें देखना है कि गतिज ऊर्जा की हानि हो रही है या नहीं हो रही है, ठीक है। अब ये तो पता है कि हानि हो रही है, कुछ ऐसी बात हम चूंकि क्वेश्चन में हमें पता चल गया कि हानि हो रही है, तो हम ज़्यादा बेटर ये होगा कि जो बड़ी वैल्यू है उसको ऊपर ले लें, छोटी वैल्यू को नीचे ले लें। अगर ऐसा नहीं भी किया आपने तो चलेगा, कोई बात नहीं, आप के वन अपान के टू भी कर सकते हैं, के टू अपान के वन भी कर सकते हैं। तो ठीक है, हम के वन अपान के टू करने जा रहे हैं, मतलब समीकरण दो में तीन का भाग लगा रहे हैं और फिर देखते हैं कि कितनी हानि हुई है। तो चलिए ओके, तो ये के वन अपान के टू कीजिए। देखिए के वन, के वन की वैल्यू है half M one U one square और के टू की वैल्यू है half M one square U one square upon M one plus M two. तो देखिए के वन अपान के टू क्या है, के वन की पूरी वैल्यू देखिए आप, half M one U one square, संघट्ट के पहले निकाय की गतिज ऊर्जा, K two half M one square U one square upon M one plus M two, संघट्ट के बाद निकाय की गतिज ऊर्जा, ठीक है, इसमें इसका भाग लगा दिया है। अब आप मुझे बताइए कि के वन अपान के टू की वैल्यू क्या बच रही है, जो कटे उसको काट दीजिए, कैंसिल कर दीजिए, जो बचे उसको लिखना है। तो मेरे हिसाब से आपको दिख रहा होगा वन बाई टू से वन बाई टू कैंसिल हो गया है, You one square से you one square भी कैंसिल हो गया है, ऊपर एक एम वन है, नीचे एम वन का स्क्वायर है, तो एक एम वन इस पर भी कट जाएगा, तो ये पूरी वैल्यू कट चुकी है ऊपर वाली, तो यहाँ वन हो गया है। यहाँ देखिए, यहाँ केवल एम वन बचा है और यहाँ बचा है M one plus M two, तो ये बचा है one upon M one upon M one plus M two, और उलट गुणा करेंगे तो M one plus M two कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, तो के वन अपान के टू की जो वैल्यू आएगी, इस के वन अपान के टू की जो वैल्यू आएगी वो आएगी M one plus M two upon M one. देखिए आप, देखिए फिर से देखिए, वन अपान टू से वन अपान टू कैंसिल, और कौन कटेगा, you one square से U one square cancel, M one से एम वन का स्क्वायर कितनी बार कटेगा, एम वन बार कटेगा, तो यहाँ आया एम वन और यहाँ आया M one plus M two, ये उलट गुणा होकर ऊपर चला गया, तो M one plus M two upon M one आया है। तो ये गतिज ऊर्जाओं का अनुपात आया, हुआ है संघट्ट के पहले और संघट्ट के बाद। तो संघट्ट के पहले और संघट्ट के बाद की गति ऊर्जाओं का अनुपात हमने देख लिया M one plus M two upon M one. अगर आप यहाँ ध्यान से देखें इस वैल्यू में, तो आर एच एस की तरफ देखिए लिखा है अंश में M one plus M two और हर में लिखा है एम वन, मतलब ऊपर लिखा है M one plus M two, नीचे लिखा है एम वन। कौन ज़्यादा है? डेफिनेटली ऊपर वाला मान ज़्यादा है। M one plus M two is greater than M one, M one plus M two का मान बड़ा है एम वन से, तो फिर ऐसे में क्या होगा, के वन का मान बड़ा होगा के टू से, ये होगा ना। तो देखिए क्या हुआ कि चूंकि M one plus M two बड़ा है एम वन से, देखिए चूंकि आर एच एस में अंश बड़ा है हर से, तो एल एच एस में भी अंश बड़ा होगा हर से, तो M one plus M two बड़ा है एम वन से, तो के वन बड़ा होगा के टू से। तो डेफिनेटली क्या हो रहा है, के वन अगर के टू से बड़ा है तो के वन क्या है, के वन है संघट्ट के पहले निकाय की गतिज ऊर्जा, के टू क्या है, संघट्ट के बाद निकाय की गतिज ऊर्जा। तो पहले गतिज ऊर्जा ज़्यादा है, बाद में गतिज ऊर्जा कम है, है ना, के वन बड़ा है के टू से, तो पहले ज़्यादा और बाद में कम, मतलब क्या हुआ, हानि हुई कि नहीं? तो गतिज ऊर्जा की क्या हो रही है, हानि हो रही है। अब आप कहेंगे हानि हो रही तो निकाल दीजिए कितनी हो रही है। तो गतिज ऊर्जा की जो हानि होगी उसको लिखेंगे हम delta K is equal to K one minus K two, क्योंकि के वन ही बड़ा है तो के वन में से के टू को माइनस कर लीजिए। अब आपके पास के वन के टू की वैल्यू है। Delta K is equal to K one के प्लेस पर half M one U one square हो गया, माइनस के टू के प्लेस पर half M one square U one square upon M one plus M two, ये पिछली स्लाइड में हमने देखा है। अब यहाँ जाने के बाद बच्चों आपको क्या करना है कि ये जो पूरा वैल्यू है के वन का, इस पूरे को आप कॉमन ले लीजिएगा, क्योंकि ये पूरा वैल्यू इस तरफ भी है और बल्कि थोड़ा ज़्यादा ही है, ये वाली वैल्यू यहाँ पूरी मिल रही है, इसलिए इस पूरे को कॉमन लीजिएगा आप। तो देखिए डेल्टा के की वैल्यू क्या आएगी फिर, ये देखिए half M one U one square आपने पूरा कॉमन ले लिया तो यहाँ से क्या बचेगा वन। देखिए ये पूरा कॉमन होने पर बच रहा वन माइनस, ठीक है, अब हाफ कॉमन हो चुका है, एम वन भी कॉमन हो गया एक, एम वन स्क्वायर में से एक एम वन कॉमन तो एम वन बचेगा, you one square common हो चुका है तो वो नहीं बचेगा। मतलब यहाँ से केवल देखिए M one square U one square में से केवल एम वन बच रहा है, क्योंकि M one U one square common हो चुका है तो एक एम वन बचा है, ठीक है ना, क्योंकि एम वन कॉमन लिया और यहाँ एम वन स्क्वायर है तो एक एम वन बचा है और नीचे M one plus M two बचा है, ठीक है ना। अब आप क्या करेंगे, एलसीएम ले लीजिए तो ये गुणा इधर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा डेल्टा के की वैल्यू जो हो जाएगी वो हो जाएगी half M one U one square, M one plus M two में एक का गुणा M one plus M two minus M one upon M one plus M two, ठीक है ना। देखिए क्या किया, एलसीएम लिया, ये गुणा इधर कर दिया, क्रॉस मल्टीप्लाई एलसीएम में, तो ये M one plus M two यहाँ आ गया, minus M one upon M one plus M two. M one से एम वन कैंसिल हो रहा है, तो एम वन से एम वन जब आप कैंसिल कर देते हैं, यहाँ एम वन से एम वन कैंसिल हो रहा है, तो ये बच रहा है half M one U one square M two upon M one plus M two. चाहें तो एम वन एम टू की वैल्यू को आप आस पास लिख दीजिएगा, तो ये हो जाएगा half U one square M one M two upon M one plus M two. तो डेफिनेटली हम यहाँ देख रहे हैं कि ये ऊर्जा की हानि तो हो ही रही है, साथ में ऊर्जा हानि का ये व्यंजक है कि इतनी ऊर्जा हानि हो रही है। और ये जो ऊर्जा की हानि हो रही है किस रूप में हो रही है, तो ये मेनली जो ऊर्जा की हानि हो रही है ऊष्मा के रूप में हो रही है, हीट के रूप में हो रही है और ध्वनि या साउंड के रूप में यह हानि हो रही है। धन्यवाद।